वीडियो के अंदर हम कक्षा दस एनएस परीक्षा 2021 के model paper solution part three के बारे में बात करेंगे। पार्ट फ़र्स्ट और सेकंड के अंदर हमने हिंदी और इंग्लिश को अच्छे से समझा था, तो वो वीडियो अगर अभी तक आपने नहीं देखी है तो कमेंट बॉक्स में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी प्लेलिस्ट की, तो वहाँ से आप वो दोनों वीडियो भी देख सकते हैं। तो देखिए ये थर्ड वीडियो के अंदर हम देखते हैं कौन सा सब्जेक्ट हमको दिया हुआ है। तो इसमें आपको सब्जेक्ट दिया हुआ है Maths. तो थर्ड वीडियो के अंदर हम Maths के बारे में बात करेंगे। तो जो Maths है गणित, तो उसके जो एक अच्छे से टीचर हैं आपके जो अपनी तैयारी चैनल पर पढ़ाते हैं, तो वो आपको 15 ही क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे। तो ये Maths के वो एक्सपर्ट टीचर हैं, तो वही कराएं तो अच्छा रहेगा। और फिर भी जो बच्चे कह रहे हैं कि सर इकतीसवां, तैंतीसवां और चौंतीसवां प्रश्न करा दो, तो ये प्रश्न मैं आपको समझा देता हूँ, बाकी आप उन सर से समझ लें, वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। तो देखिए आप उसकी उनकी वीडियो आपको कैसे मिलेगी, तो वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता दूंगा। और नेक्स्ट वीडियो आपके जो सामाजिक विज्ञान का Solution है वो भी जल्दी आ रही है, तो उसके बारे में भी मैं आपको इसी वीडियो में बता दूंगा। तो पहले हम प्रश्न समझ लेते हैं। तो देखिए आप दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी के लिए यूक्लिड विभाजन प्रमेय का दे रखी है, तो उसका कथन है कि ऐसी दो अद्वितीय पूर्ण संख्याएं क्यू और आर विद्यमान है कि जहां a is equal to B Q plus R है, जहां तो जहां आपको ये दे रखे हैं ऑप्शन, इसमें क्या बता रखा है कि ज़ीरो आपके बराबर हो सकता है आर के, या फिर ज़ीरो छोटा होगा आर से, यानी आर बड़ा होगा, और जो आर है वो बराबर हो सकता है ए के, और आर जो होगा वो छोटा होगा ए से। तो इस टाइप के आपको अलग-अलग दिए हुए हैं। तो ये आप सबको पता होगा कि यहाँ पे जो भी संख्या आएगी ये बंद साइड में तो वो छोटी होती है, और यहाँ पे जो खुली साइड में आती है वो बड़ी होती है। तो ये आप सबको पता होना चाहिए, तो बेसिक है। तो देखिए आप इसमें हम इसका Solution देखते हैं। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेय क्या है, तो आप सबको पता है यूक्लिड विभाजन प्रमेय क्या है। तो एक बार हम इसको अच्छे से समझ लेते हैं। तो देखिए आप यहाँ पर हम समझ लेते हैं बिल्कुल ब्लैंक में। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेय है a is equal to B Q plus R, ठीक है ना, ये सब आप सबको पता है। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेय ये है कि a is equal to B Q plus R. तो अब हम देखते हैं कि ए क्या है इसमें। तो ए आप सबको पता है कि भाज्य है, ए क्या है भाज्य, और बी क्या है भाजक, बी आपके हो जाएगा भाजक, और जो क्यू है वो आपके भागफल हो जाएगा, ठीक है ना, क्यू आपके हो जाएगा भागफल, और जो आर है वो आर आपके हो जाएगा शेषफल, ठीक है ना। अब आप सबको पता होगा कि भाज्य क्या होता है, भाजक क्या होता है और शेषफल क्या होता है, और नहीं पता है तो भी हम आपको एक बार समझा देते हैं, और पता है तो अच्छा है। तो देखिए आप जैसे आपको 35 के अंदर 7 का भाग देना है, ठीक है ना, 7 का भाग आपको 35 के अंदर देना है। तो देखिए हम क्या करते हैं, ऐसे ही लिखते हैं, यहाँ पे 7 लिख देते हैं और यहाँ पे 35। तो जो हमने यहाँ पे जो 7 लिखा तो इसी को कहते हैं भाजक, इसको क्या कहते हैं भाजक, यानी जिससे भाग दे रहे हैं उसको कहते हैं भाजक, और जिसमें भाग दे रहे हैं उसको कहते हैं भाज्य, ठीक है ना, जिसमें भाग दे रहे हैं उसको कहते हैं भाज्य। तो 7 यहाँ पे भाजक हो गया, 35 यहाँ पे हो गया भाज्य।
ठीक है ना। तो भाज्य को किससे प्रदर्शित करते हैं, तो ए से प्रदर्शित करते हैं, और भाजक को किससे प्रदर्शित करते हैं, तो बी से। यानी बी लिखा हुआ है तो आपको समझ जाना चाहिए इस वाली जगह की बात की जा रही है, और भाज्य यानी ए लिखा हुआ है तो इसके मतलब इस जगह की आपको बात की जा रही है। आगे देखिए आप, फिर इसमें अगर हम डिवाइड करते हैं तो पैंतीस कितनी बार में आता है, सात में, तो पाँच बार में आता है। तो यहाँ पे जो पाँच आया आपके, ठीक है ना, यहाँ पे जो आपके पाँच आया तो ये पाँच क्या कहलाता है आपके, तो ये कहलाता है भागफल। क्या कहलाता है, भागफल, ठीक है ना, भागफल ये आपका कहलाता है। देखिए वापस आप यहाँ पे सेवन, यहाँ पे थर्टी फाइव, ठीक है ना, यहाँ पे आपने पाँच बार में चला जाएगा। तो ये देखिए आप, ये आपका क्या हो गया, तो ये आपका भाज्य हो गया, ठीक है ना, भाजक हो गया ये आपके, और जिससे हम भाग देते हैं, और ये भाज्य हो गया आपके जिसमें भाग देते हैं। ये आपका भागफल हो, ये आपके भागफल हो गया, ठीक है ना, ये आपके भागफल और ये आपके शेषफल हो जाएगा, ठीक है ना। जो नीचे जो बचता है ना उसको कहते हैं हम शेषफल, ठीक है ना। अब हमने जो आपकी प्रमेय देखी थी A is equal to B Q plus R, ठीक है ना, तो ए इसमें क्या है, तो आप बताओ ए क्या कहलाता है, भाज्य कहलाता है। तो भाज्य क्या है इसमें, तो ये है ए, ठीक है ना। और भाजक क्या है आपका, भाजक कहलाएगा आपके बी, और भागफल क्या है क्यू, और जो शेषफल है वो क्या है आर, ठीक है ना। तो ये आपके हो गया। तो देखिए आप, ये आपके आर. तो यहाँ पे देखिए अगर ए की बात की जा रही है तो आपको समझ जाना है कि ये इस जगह की बात की जा रही है, और बी की बात की जा रही है तो इस जगह की की जा रही है, क्यू की करी जा रही है तो इस जगह की, और ओ की आर की की जा रही है तो इधर की बात की जा रही है। तो देखिए हम उसको अच्छे से समझते हैं अब। तो ये देखिए अब इनमें ऑप्शन को हम अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। तो जैसे आप देखिए इसके अंदर जो ऑप्शन राइट होगा आपके तो वो होगा डी ऑप्शन। अब कैसे होगा तो वो आप समझिए। तो देखो यहाँ पे आपको दिया हुआ है ज़ीरो क्या है, इक्वल हो सकता है आर के, या फिर आर से छोटा ही रहेगा, मतलब आर बड़ा हो सकता है ज़ीरो से, और जो आर है वो जो डी बी है आपका उससे छोटा होगा। इसका मतलब क्या है, जो शेषफल है आर के आपके शेषफल, तो जो आपके शेषफल दिया हुआ है वो आपके भागफल से हमेशा छोटा होगा, ठीक है ना, भागफल से हमेशा छोटा होगा। और जो शेषफल है वो या तो ज़ीरो के बराबर भी हो सकता है या ज़ीरो से बड़ा ही रहेगा, ठीक है ना। तो देखिए कैसे, तो एक उदाहरण हम समझते हैं, इसमें दो उदाहरण से आप अच्छे से समझ जाएंगे इस चीज़ को। तो वापस हम ब्लैंक साइड में आ जाते हैं। अब देखिए आप इसमें उदाहरण, जैसे हम थर्टी फाइव के अंदर सेवन का डिवाइड कर रहे थे, तो देखिए आप इसमें, तो यहाँ पर हम थर्टी फाइव के अंदर सेवन का डिवाइड करते हैं, तो ये देखिए आप, तो यहाँ पे आप सबको हमने बता ही रखा है कि क्या क्या होता है। तो ये देखिए आप, तो यहाँ पे हमने जैसे इसको डिवाइड कर रखा है, तो अब इधर हमारे को उस जो हमारी यूक्लिड विभाजन प्रमेय है A is equal to B Q plus R, तो उसको हम फिल करते हैं। तो यहाँ पे ए भाज्य क्या है आपके, तो भाज्य ए है तो थर्टी फाइव हो गया, इज इक्वल टू बी यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, तो बी आपको भाजक है तो बी क्या हो जाएगा सेवन, ठीक है ना। ये आपका बी है, ये आपका ए है, ये आपका क्यू है और ये आपका आर है, ठीक है। अब इसको इंटू क्यू क्या दे रखा है आपको फाइव प्लस आर क्या दे रखा है आपको ज़ीरो, तो ये हमारी बन गई। तो हमारे को उधर क्या दिया हुआ था, ज़ीरो दिया हुआ था, आर दिया हुआ था, ठीक है ना, और यहाँ पे क्या दिया हुआ था, बी दिया हुआ था। तो अब बताइए जो आपका आर का मान है, तो आर क्या है इसमें आपके ज़ीरो, तो यहाँ पे हमने लिख दिया ज़ीरो, ठीक है ना, ये अलग है, ठीक है। यहाँ पे हमने लिख दिया ज़ीरो और बी का मान आपको क्या दिया हुआ है, तो बी का मान आपको दिया हुआ है सेवन। तो अब बताइए आर के बराबर है कि नहीं है, तो बराबर है, और जो बी से छोटा है कि नहीं है आर, तो बी से छोटा है ज़ीरो, सेवन बड़ा होता है। तो ये आपके यहाँ पे ये वाला सूत्र बन गया। पर सिर्फ इतना सा सूत्र नहीं है, एक और उदाहरण आप देखो तो आपको इसको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखते हैं हम कि फोर से हम डिवाइड करेंगे थर्टी फाइव को, तो थर्टी फाइव को अगर जब हम डिवाइड करते हैं तो कितने थर्टी टू आएंगे आपके, कितनी बार में, आठ बार में। तो यहाँ पे कितने आपके बच जाएंगे, तीन बच जाएंगे। तो ये आपका हो जाएगा भाज्य, भाज्य मतलब ए आपका हो जाएगा, ये आपका बी हो जाएगा, ये आपका क्यू हो जाएगा और ये आपका आर हो जाएगा। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेय क्या है, A is equal to B Q plus R, ये आपकी यूक्लिड विभाजन प्रमेय है। तो देखिए आप इसको, तो यहाँ पे ए आपके पास क्या है thirty five is equal to B क्या है आपके पास, तो आप सबको पता है फोर इंटू क्यू क्या है एट प्लस आर क्या है आपके पास थ्री। तो वापस हम वो सूत्र देखते हैं, ज़ीरो आपको दिया था, आर दिया था और यहाँ पे क्या दिया था, बी दिया था। तो आप देखिए इसमें आर क्या है आपके पास, तो थ्री है आपके पास, बी क्या है फोर है आपके पास, और ये आपको ज़ीरो पहले से दिया हुआ है। तो अब बताइए ज़ीरो से बड़ा है कि नहीं है आर, बड़ा है, पहले वाले में बराबर था, इसमें बड़ा है, ठीक है ना, और जो बी है इसमें भी बड़ा ही है, ठीक है। तो ये वाला आ गया। तो अब देखिए ये जो सूत्र आया, तो एक में क्या आया आपके, एक में तो आपके ये वाला आया कि O zero is equal to zero और फिर यहाँ पे आ जाएगा सेवन, यानी ये वाला हमारा था कि जिसमें आर था। तो देखिए एक आया था हमारे कि zero is equal to R और फिर आर क्या छोटा है बी से, ये वाला आया था। और नेक्स्ट वाले में क्या आया हमारे कि ज़ीरो इज ज़ीरो हमारा छोटा है आर से और ये वापस आर छोटा है बी से। तो ये दोनों हमारे निकला। तो इन दोनों को जब हम मिला देंगे तो ज़ीरो इक्वल भी है और छोटा भी है आर से, ठीक है ना, और जो बी है वो हमेशा बड़ा रहेगा आर से। तो ये हमारा बन गया आंसर। तो यही आपका आंसर है। बहुत ज़्यादा टाइम मैं ले लेता हूँ आपको समझाने में, क्योंकि बहुत बेसिक से हम शुरू कर रहे हैं तो उसको समझाना मुश्किल पड़ता है। तो देखिए आप, फिर भी मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय से। अब तैंतीसवां प्रश्न पूछा है, पर मैं बत्तीसवां भी एक बार समझा देता हूँ, बीच में आ रहा है तो। तो देखिए दी गई आकृति ए पी बी और सी क्यू डी आपको समांतर स्पर्श रेखाएं हैं। तो ये स्पर्श रेखाएं जो किसी भी चीज़ को स्पर्श करती है उसको स्पर्श रेखा कहते हैं। तो ये दोनों समांतर हैं, मतलब दोनों बराबर हैं। और देखिए यदि वृत्त की त्रिज्या पाँच सेमी है, त्रिज्या क्या होती है, कहीं पे भी वृत्त के केंद्र से, जैसे मानते हैं वृत्त का केंद्र ये है, यहाँ से यहाँ मैं लाइन खींच दूँ या फिर यहाँ खींच दूँ, यहाँ खींच दूँ, ये सब क्या कहलाती है, त्रिज्या। तो इस त्रिज्या की लंबाई आपको कितनी दी हुई है, पाँच सेंटीमीटर, ठीक है ना। और आपसे अब इसके अंदर पूछा क्या है वो देख लेते हैं हम। तो पी क्यू बराबर है, तो पी क्यू का मान आपसे पूछा है, यानी ये जो आपको दिया हुआ है पी से क्यू, ये इस पूरी लाइन का आपको मान बताना है। तो बहुत ही ईजी है, यहाँ पे आपको पता है कि यहाँ पे केंद्र मान लेते हैं, ये एक त्रिज्या होगी आपकी, इस त्रिज्या का मान दिया हुआ है पाँच सेमी, और यहाँ पे भी आपकी एक और त्रिज्या है, तो दो हम त्रिज्या कर देंगे तो इसका मान आ जाएगा। तो पाँच और पाँच आप जोड़ दोगे तो दस आ जाएगा, या फिर टू से मल्टीप्लाई कर दो फाइव को, तो इसमें फोर्थ आंसर आपका होगा। बहुत ईजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए जो आपसे तैंतीसवां पूछ रहे हैं। तो आठ सेमी भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज का शीर्ष लंब बताना है। तो देखिए हम इसका अच्छे से समझते हैं इसको भी। तो ब्लैंक साइड में हम आ गए हैं। तो समबाहु त्रिभुज के ऐसे हम मान लेते हैं, जो समबाहु त्रिभुज है उसकी जो भुजा है उस भुजा को हम ए मान लेते हैं, ठीक है ना। तो एक बार हम समबाहु त्रिभुज बना देते हैं। ये हाथ से लिख रहा हूँ, मोबाइल में तो इतना सही चित्र बनेगा नहीं, तो भी आप देख लो। ये सारी जो भुजाएं हैं आपकी, इसको ए मान लेते हैं और ये हाइट आ जाएगी आपके एच, ठीक है ना, शीर्षलंब। तो ये हमने मान लिया है। तो अब देखिए आप इसका जो शीर्षलंब है, तो देखिए आप शीर्षलंब हम लिख देंगे यहाँ पे, तो ये क्या हो जाएगा, एच इज इक्वल टू इसका क्या हो जाएगा, अंडर रूट थ्री। तो यहाँ आपके अंडर रूट तीन आ गया है। तो देखिए आप अंडर रूट तीन आ गया और बटे हुआ दो और इंटू ए यानी भुजा। तो ये आपका हो गया शीर्षलंब का कि अंडर रूट तीन शीर्षलंब एच बराबर अंडर रूट तीन बटा दो और इंटू भुजा। तो ये आपके सूत्र हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग हम करते हैं। तो ए आपको भुजा इसमें कितनी दी है तो वो हम देख लेते हैं कि इस प्रश्न में आपको भुजा का मान कितना दिया हुआ है। तो आठ सेमी की भुजा है आपकी, कितने, आठ सेमी की आपके भुजा है। तो ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो देखिए आप इसमें एच इज इक्वल टू ये आपका यहाँ पे ए था तो यहाँ पे क्या लिख देंगे एट, तो ये आपके कट जाएगा। कितनी बार, चार बार आपके जाएगा दो से, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, तो h is equal to four यहाँ पे हम आगे लिख देते हैं और यहाँ पे अंडर रूट तीन, तो ये आपके आंसर होगा फोर अंडर रूट तीन। तो यहाँ पे हमारे सामने ये उत्तर है, ये तीसरे नंबर वाला आपके उत्तर इसमें होगा, ठीक है ना। आपको समझ में आ गया होगा। और ये लास्ट प्रश्न जो बच्चों ने पूछा था वो भी मैं समझाता हूँ, बाकी सारे सर क्लियर कर ही देंगे आपको दोबारा। तो देखिए आप इस प्रश्न में क्या दिया हुआ है आपको, किसी समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई 16 सेमी और 12 सेमी है, तो उस समबहु समचतुर्भुज की भुजा बताइए, ठीक है ना। तो भुजा का मान आपको बताना है, समचतुर्भुज की भुजा। तो समचतुर्भुज जो होता है उसकी चारों भुजा बराबर होती है, ठीक है ना। ये आपको पता होगा चारों भुजा क्या होगी, बराबर होगी। तो हमारे को एक भुजा का मान निकालना है तो वो आपको बताना है। तो देखिए आप इसको भी हम अच्छे से समझते हैं। सबसे पहले हम कुछ चीज़ें नोट कर लेते हैं, जैसे इसकी आपको लंबाई दी हुई है विकर्णों की 16 सेमी और 12 सेमी, ठीक है, ये हमें समझ में आ गया है। तो देखिए आप कि एक सम चतुर्भुज है तो वो हम ऐसे ही इसके अंदर ड्रॉ कर देते हैं, तो ये आपके बन जाएगा सम चतुर्भुज। अब मैं मोबाइल में बना रहा हूँ, उंगली से तो देख लो आप कितना सही बनेगा नहीं। तो ये यहाँ पे ए मान लेते हैं, इसको बी, इसको सी और ये डी आपके हो जाएगा, ठीक है ना। तो ए से जो आपकी, ए से सी की जो आपकी लंबाई दी हुई है उसको 16 मान लेते हैं। ए से सी आपको 16 दिया हुआ है और जो बी से डी है, ठीक है ना, विकर्णों की लंबाई दी थी, बी से डी आपके हो जाएगा 12। तो ये आपको प्रश्न में पहले से ही दिया हुआ है। तो अब हमारे को क्या करना है कि आप सबको पता है समचतुर्भुज है तो ये और ये वाली रेखा बराबर होती है, ठीक है ना। यहाँ पे भी 90 डिग्री का कोण बनता है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, ठीक है। तो ये सब आपके बराबर होता है। तो इसका मतलब है कि इन दोनों इसको आधा कर दे तो यहाँ का मान आ जाएगा अपने पास, आएगा कि नहीं आएगा? देखो आप कि ये यहाँ का मान आपके आ जाएगा अगर हम इसको आधा कर दे तो। तो देखिए आप इसको हम एक और बार ड्रॉ कर देते हैं। तो ये देखिए, तो यहाँ पे आपके ए बी सी डी हो जाएगा, ठीक है। ए से सी आपके पास था 16, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके, इसका क्या आ जाएगा, 16 का आधा करोगे तो 8 आ जाएगा आपके, ठीक है ना। इधर आपके पास 12 था तो इसका आधा करोगे तो 6 आ जाएगा। अब ये यहाँ पे इन सबको आप छोड़ दो, ठीक है ना। रुक जाओ, मैं कलर दूसरा ले लेता हूँ। तो इन सबको आपको छोड़ देना है और सिर्फ ये वाला त्रिभुज आप देख लो, ठीक है ना, इसको हम ओ मान लेते हैं। तो ए ओ डी त्रिभुज आपको ध्यान रखना है, ए ओ डी। तो इस त्रिभुज के अंदर हमारे क्या लग जाएगी, पाइथागोरस प्रमेय। तो पाइथागोरस प्रमेय आपको पता होगा क्या होती है, नहीं पता है तो आप देख लो आप, बाकी तो आप सबको पता ही होगा, आपके बहुत यूज़ में आती है पाइथागोरस प्रमेय। तो देखिए आप, जो यहाँ पे आपकी त्रिभुज है इसको हमने ओ मान लिया है। तो जो त्रिभुज है ए ओ डी, तो ये आपको त्रिभुज दिया होता है ए ओ डी के अंदर हमारे को पाइथागोरस प्रमेय लगानी है। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, तो आप सबको पता होगा कर्ण स्क्वायर, ठीक है ना, लंबाई का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, लंबाई का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। इसी को ही कहते हैं हम पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है ना। यहाँ पे स्क्वायर है आपके, तो ये आधार का स्क्वायर, ये आपकी होगी पाइथागोरस प्रमेय। तो देखिए आप पाइथागोरस प्रमेय को हम इससे हम इसको Solution करते हैं इसका। तो यहाँ पे हमने एक त्रिभुज बना दिया था, खाली हम त्रिभुज को देख रहे हैं। तो यहाँ पे आपके आठ सेमी आ गया था, यहाँ पे कितना आ गया था, छः सेमी आ गया था, ज़ीरो ओ हो गया, ये ए हो गया, यहाँ पे डी हो गया। तो इधर पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं तो कर्ण इसमें क्या दे रखा है, तो कर्ण किसको कहते हैं, इसको कहते हैं कर्ण। तो पाइथागोरस प्रमेय में कर्ण का मान तो हमारे को पता ही नहीं है, तो वही निकालना है। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, कर्ण, ठीक है ना, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंबाई क्या दी हुई है आपको, तो आठ दी हुई है, तो आठ का स्क्वायर प्लस आपको आधार क्या दिया हुआ है, तो छः दिया हुआ है, तो छः का स्क्वायर, ठीक है। अब जो ये कर्ण है तो ये क्या है, ए से डी, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं ए डी का स्क्वायर। अब आठ का स्क्वायर करेंगे आप, यानी स्क्वायर का मतलब क्या होता है कि आठ को आठ से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास, सिक्सटी फोर प्लस छः को छः से गुणा करेंगे आप तो क्या आ जाएगा, छत्तीस। तो यहाँ पे आ गया आपके पास छत्तीस। आगे देखिए आप, ये देखिए इसको मिटाना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास जगह ज़्यादा नहीं है। तो A D is equal to क्या आ गया था हमारे पास, सिक्सटी फोर स्क्वायर है यहाँ पे, sixty four plus thirty six, ठीक है ना। अब देखिए इन दोनों को हम जोड़ देते हैं तो ए डी का square is equal to hundred आ जाएगा। अब यहाँ से हमारे को स्क्वायर हटाना है क्योंकि ए डी का मान हमारे को निकालना है, तो स्क्वायर हटाते हैं तो क्या आ जाता है यहाँ पे अंडर रूट, वहाँ पे क्या आ जाता है अंडर रूट। तो यहाँ पे आपके अंडर रूट आ गया। अंडर रूट का मतलब भी सिंपल है, इसका उल्टा कर दो, स्क्वायर का उल्टा, मतलब ऐसी कौन सी संख्या जिसको जिससे गुणा करें तो वो आ जाए। तो दस को दस से अगर आप गुणा करोगे तो क्या आता है सौ, तो दस को दस से गुणा करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दस काली, ठीक है ना। इसको इससे गुणा करते हैं तो सौ आता है, तो ये से अंडर रूट आया तो उसका आपको ऐसे निकालना है कि किसको किससे गुणा करें कि ये वाला मान आ जाए। तो दस आपके आ गया है, वैसे तो आप सबको पता होगा। तो ए डी का मान क्या है आपके दस। तो देखिए आप इसका Solution, तो ये आपका Solution हो जाएगा तीसरे नंबर वाला दस सेमी, ठीक है ना, दस सेंटीमीटर आपका Solution हो गया। बाकी सारे प्रश्न सर करा देंगे। तो सर की वीडियो आपको कैसे मिलेगी, तो हमने प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दी हुई है, तो वहाँ पे आपको फर्स्ट वीडियो भी मिल जाएगी जिसमें हम मैंने इंग्लिश का आपको कराया है, हिंदी का भी मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा चुका हूँ, और Maths का ये आपको चार प्रश्न मैंने करा दिए हैं और बाकी दोबारा सर वापस करा देंगे ये प्रश्न भी। तो पंद्रह ही प्रश्न सर अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर देंगे। तो वो वीडियो भी आपको उसी प्लेलिस्ट में तीसरे नंबर पे देखने को मिल जाएगी, कोई थर्ड पार्ट है तो तीसरे नंबर पे आपको वीडियो मिल जाएगी सर की, या फिर ये तीसरे नंबर पे ये वाली वीडियो आपको मिलेगी, तो आप देख लेना। फोर्थ नंबर पे आपको थर्ड पार्ट की सर की वीडियो मिल जाएगी, या फिर आप अपनी तैयारी चैनल पर जाकर भी उसे चेक कर सकते हैं। और बाकी आपको चैनल ना मिले तो हमने वैसे कम प्लेलिस्ट की लिंक दी हुई है, तो उसमें आपको उन सर की वीडियो भी मिल जाएगी Maths की, तो आप देखना। और सामाजिक विज्ञान की वीडियो भी आज ही हम अपलोड कर देंगे बहुत ही जल्द, तो आप उसकी भी टेंशन मत लो। नेक्स्ट सब्जेक्ट भी आपका जल्दी हम कवर करके करा देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.